सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे Rg technical boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप लोग अपने फ़ोन के जो system apps होते हैं उनको अगर आप uninstall करना चाहते हो यानी कि डिलीट करना चाहते हो तो कैसे डिलीट कर सकते हो वो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं और ले चलता हूं अपने फ़ोन के स्क्रीन पर, वहां पर आप लोगों को अच्छी तरीके से समझा देता हूँ।
तो यहाँ पर जैसे ये क्रोम ब्राउज़र है, इसको हम यहाँ पर uninstall करने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कहीं पर भी uninstall का ऑप्शन नहीं दिया जाता है। और यहाँ पर मैं गूगल पे को अगर करना चाहूँ तो यहाँ पर uninstall का ऑप्शन है, यहाँ पर मैं इसको uninstall कर सकता हूँ। तो अब हम क्रोम ब्राउज़र को कैसे uninstall करेंगे वो समझिए। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स के अंदर आना है और यहाँ पर आने के बाद एप्लीकेशन एंड परमिशंस के अंदर आना है, ऐप मैनेजर में आना है और यहाँ पर आपको क्रोम देखना है कहाँ पर है, ठीक है। सो जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर ये रहा क्रोम, हम यहाँ पर क्रोम के ऊपर क्लिक करते हैं, इंटरनल स्टोरेज के अंदर आएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो क्लियर डाटा इसका आपको कर देना है। और क्लियर डाटा करना चाहो तो कर सकते हो, नहीं करना चाहो तो कोई नहीं, उसे छोड़ सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको डिसेबल के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद ओके के ऊपर क्लिक करना है और फिर से आपको ओके करना है। जैसे आप इतना काम करते हो उसके बाद अनइंस्टॉलिंग क्रोम लिख के आएगा और यहाँ पर जो क्रोम है वो uninstall हो जाएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आप देखोगे जो डिसेबल लिखा हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे फिर डिसेबल ऐप के ऊपर आपको क्लिक करना और ये डिसेबल हो जाएगा और यहाँ पर लिख के आएगा इनेबल। अब आपका जो कि क्रोम है वो स्क्रीन से गायब हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो स्क्रीन पे हमारी नहीं है क्रोम, अभी हमारा क्रोम जो है डिलीट हो चुका है। और अब इसको दोबारा से इंस्टॉल करने के लिए फिर से आपको यहाँ पर इनेबल के ऊपर क्लिक करना है और ये वापस से हमारा यहाँ पर स्क्रीन पे आ जाएगा। आपको मैं दिखाता हूँ, ये देख सकते हो यहाँ पर हमारा जो कि ये इनेबल हो चुका है, अभी ये वापस आ चुका है। और यहाँ से जैसे मैं इसको फिर से डिसेबल करता हूँ और फिर ये यहाँ से हमारा गायब हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ से भी हमारा क्रोम गायब हो गया। फिर इनेबल करता हूँ, फिर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा, आप देख सकते हो। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना।